सब्सक्राइब कीज़े माई एक्सपीरियंस माई रेस्टी चैनल को और बैल आइकन को प्रेस करके अल्टे सेट करना बिल्कुल मत भूलिए हाई फ्रेंड्स मैं हूँ प्रतिभा माई रेस्टी में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज हम बनाने वाले हैं नारियल की चट्नी नारियल की चट्नी को हम डोसा के साथ खा सकते हैं इडली के साथ खाते हैं या फिर आप उत्पम के साथ भी खा सकते हैं ये खाने में बहुत ही केस्टी लगती है इसको आप रोटी या प्राठा के साथ भी ले सकते हैं तो चले देखते हैं हमने यहाँ पर क्या-क्या लिया है चटनी बनाने के लिए हमने आ लिया है यह पानी वाला नारियल है इसको मैंने फीचे से छिलका हटा कर ले लिया है धन् नमक आप अपने टेस्ट के हैंसाफ से ले सकते हैं थोड़ा सा हमने छोटी वाली राहे लिए और करी पत्त लिया है राइ और करीपत्ते से बात में हम इसको तड़का लगाएं चाते surprised हम आरिल के छोटे छोटे टुकड़ी करके जार में डुलेंगे हमने सारी चीज़ें जार के अंदर डाल दी हैं तो चलिए अब हम चट्नी को पीस लेते हैं हम थोड़ा पानी एट करके इसको बीच बीच में चलाते हुए पीस लेंगे हमारी चट्नी इस गई है और यह बहुत ही टेस्टी दिख रही है इसकी कंसिस्टेंसी इस तरह से होनी चाहिए यह थोड़ी थिक ही अच्छी रगती है तो चलिए अपनी चट्नी में आप तड़का लगा लेते हैं फ्रेंट्स हमने अपने चमचे में एक यह दो छोटा जमच सर्जो का तेल डाल लिया है इसको हम गरम करते हैं जैसे ही हमारा तेल गरम होगा इसमें हम राई की दाने और थोड़ी सी करे पते डाल के उसको चट्का लेंगे और अपनी चट्नी की उपर धीरे से डाल देंगे तेल हमारा गरम हो गया है अब हम इसमें थोड़ी सी राई की दाने डाल देते हैं आप कम पसंद करते हैं तो कम दाने डालिए जादे दाने पसंद करते हैं तो जढ़े डाल लीजे है हमारी नारियल के चटनी बन कर तयार है प्रेंट्स मेरे वीडियो पसंद आया हो देश को लाइक कीजिए शेर कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बैल आइकंप को प्रेट्न को प्रेस करके अगली रेसिपी के साथ तब तक के लिए जय हिन जय भारत के लिए जय हिन जय हिन जय हिन भारत